प्रतिवार नहीं अस्तापित हो या मालन पर ना हो उसके लिए उन्होंने समझेल कर दिया कार्चकरम और कोई भी कार्चकरम करने का नुमती नहीं दिया गया उसके बाद हम लोगों ने अपने अस्तर से घर पे या गाव में समाज के लोगों ने फुलन देवी का साधर दिवस मनाएं और बिहार में भी मनाया गया लेकिन मेरा कारजकरम पहले से ही रद था उसके बाद जूद भी मैंने रिक्रेस्ट किया कि बनारास में मेरा पहले से आना तरह था तो एक प्रेस कॉंफरेंस किया जाए लेकिन आपने देखा कि कल किस तरीके से उत्तरप्रदेश सरकार ने एरपोर्ट पे ही रोक लिया गया और उत्तरप्रदेश में मत्रव बनाराश में कोई कारजकरन सारे टेंसिन करवा दिये तो कहीं न कहीं वहाँ पे हमें जो देखने के लिए मिला कि मानिय योगी जी जो उत्तर प्रदेश के मुखमंत्री जी है वो कहीं न कहीं मानिय परधान मंत्री जी के बात पे और उनके बोलने पे विश्वास नहीं करते हैं मानिय पढ़्धान मंत्री जी का हमेशा एक नारा है सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास तो खास करके उत्ताफ परदेश में पिछली समाज के लोगों को HCST और अतिति पिछला समाज के लोगों को इस तरीके से सम्मान नहीं दिया जा रहा है तो इसके लिए उत्तर परदेश सरकार को सोचने की आप सकता है कि आखीर इस पे कैसी मंधन करना है ये बात तो अलग है कि सनफ मला का डर उत्तर परदेश में दिखा पांच हजार पुलीस कर्मी कल बनारास में उन्होंने चावनी में बदल दिया तो ये सारे चीत तो दिख रहा है कि भैपी पांचर परदेश के मुखमत्री वो है लेकिन भारत हमारा है और जब भारत हमारा है तो हमारा अधिकार है कि कोई भी परदेश में कहीं राजमें हम जाके अपनी बात को रख सके और उसमें कहीं न कहीं उजिस तरीकर से रोके वो उचित नहीं है तो लेकिन ठीक है उनकी पर्देश है तो हम लोगों ने आने वाले समय में उत्तर पर्देश में 165 सिट पर चुनाव लगेंगे मजगूती से हम अपनी सरकार बनाएंगे और जब आने वाले समय में सिफ 18 दूल नहीच फुलन देवजी का प्रतिमा लगे ऐसे हम लोग आने वाले समय में काम करेंगे आज जैसे हमने बिहार अपनी सरकार बनाया है और हमारी सरकार रहने के बाद आज बिहार में इंडीय की सरकार है और हम लोगों ने सांतिपूर यहाँ पर कारजकरम किया और इसी कारजकरम को आने वाले समय में भी हम लोग करेंगे लेकिन मैं अभी भी योगी जी से कहूंगा कि जाती भी से ना सोचकर सब के साथ देकर सब को भरोसे में लेकर काम करें और मैं चाहाँगा कि पिछरे समाज क उरिशा में बंगाल के कुछ हिस्से में पाटी को मजगूत करेंगे ताकि 2024 में हम 2024 में ज्यादा ज्यादा सांसत पहुचाएंगे और हमारी जो मुख मांग है निशा समाज को आरच्छन लागू करवाना आरच्छन तो पहले से मिल रहा है लेकिन लागू नहीं है कुछ परद मजगूती से 2022 में चुनाव लड़कर और उत्ता प्रदेश दिल्ली पहुचेंगे और हम अपनी समाज को आरच्छन की बात है वो पूरा हम लोग करेंगे तो इसके लिए और मैं योगी सरकार को कहना चाहूंगा कि भविस में ध्यान रखे इस तरीके से किसी परदेश के न नेता को आने से मना कर सकते लेकिन हम प्रदेश में मानि मुख्वंदिजी के नेतरूत में सरकार चल्ड़ा और मैं नहीं चाहंगा कि इस तरीके से किसी भी नेता को बिहार प्रदेश में माननित हो या उसको हम लोग रोक ले तो यह कहीं न कहीं अच्छा नहीं ए तो ऐसा अगर हो तो फिर तो पूरे भारत में एक दुसरे को नेता को रोका जायेगा तो ये सही नहीं है ये परमपरा सही नहीं है तो इसके लिए आपको हर जनता को आपको सुरक्षा देना आपका काम है आप सरकार में है आज जैसे हम लोग सरकार में तो हमारा हर एक जवाब दही हम पे बनता है मानी मुखमंत्री नितिसकुमार जी पे बनता है कि बिहार के हर एक नागरी को सुरक्षा देना उसी तरीके से ये देखने के लिए नहीं मिला भविस में भी इसी तरीके से बहुत सारा कार्जकरम होगा अगर ऐसे अगर किसी परदेश का मुखिया का अगर ऐसा मनमाना हुआ तो ये तो भविस में अच्छा नहीं रहेगा कोई भी परदेश के लिए कोई भी राजनेता के लिए तो इसके पूरे भारत के निसाथ, जो फूलन देवी को मानने वाले लोग हैं, सब लोग एक मंच पे एक प्लेटफॉर्म पे आए हैं, फूलन देवी दो बार सांसद रही है, चंबल से लेकर वो सफर को तई किये सांसद पहुँचे हैं, सम्मानित पद पे रहे हैं, उनके बाद उनका हमेशा बिचार रहा, सपना रहा कि पूरे भारत के निसाथ को एक करें, आज उन्हीं के बता हुए रास्ते पे हम लोग चल रहे हैं, मैं तो मानता हूँ कि फूलन देवी अभी भी जिंदा है, आज उनके बता हुए रास्ते पे, उनके बिचार पे, आज हम लोग काम कर रह हैं आज फूलन देवी जिंदा रहती हम लोगों के बीच में रहती तो साइध आज ये दिन नहीं रहता आज निसा समाज बहुत आगे निकलता लेकिन उनके बताई वे रास्ते पर हम लोग आने वाले समय में काम करेंगे और उत्तर परदेश में बिर्यांगरा फूलन देवी अच्छा काम लिए अपर्दान मंत्री जी का सोच है हमेंसा विचार है कि सबका साथ सबका भिकास और सबका विश्वास विद्वास उत्तर परदेश में नहीं दिख रहा है योगी जी को ये चीज़ समझने क्या चकता है खास करके छोते समाज के लोग, छोते जाक्ती के ल सर्कार के साथ आधर देखे जिफ का पार्टी का बात नहीं बात नहीं माना जा रहा है तो इसे वेठग के क्या मदलब है कौन सी बाती है से समर्धन भी लेंगे या सिर्पेट रहेंगे मुकेश जी सरकार के साथ है सरकार मजबूती से चलेंगे और कहीं पे कुछ भी नहीं रहेंगे दरागी बैठक में नहीं है इसके लिए मानिये मुकमांदिरी सोचने का सकता है कि अगर अंब मेरें नहीं रखाक में रखांजा बात रखा जा शुन कर भी मतलrés सर्कार को मिलकमांदे कर सोचने कि अगर एंडिय है तो एंडिय का नहीं आता का बात रखाğı जा शुना जास्थ और उसस साब से जिस तरीके से यूपी में आपका अनाधर हुआ उसकी वज़ा से आपने लिए पाथा निया क्या ने देखिए मेरा कुछ नहीं मैं वह यूगी जी वह अपना किये हैं बिहार में हमारा सब्सक्राइब मुक्मंत जी ने चल रहा है लेकिन आप वहां गये थे कुछ मूर्ती ल लगाने गये थे किस बात का उनको बुरा लगा नहीं वह सारे चीज़ तो सब क्लियर है नहीं है अ झाल